पूर्व कृषि मंत्री ने लिया टाल का जायजा,मराँची में किसानों से की मुलाकात। बिहार के पूर्व कृषि मंत्री सुधाकर सिंह ने आज मोकामा प्रखंड अंतर्गत मराँची टाल का जायजा लिया। जल जमाव की समस्या देखी और इसके स्थायी समाधान के लिए सदन में बात रखने की भी बात कही है। मोकामा पहुंचने पर किसान नेता प्रणव शेखर शाही ने उनका स्वागत किया। प्रणव शेखर शाही के आवास पर पूर्व कृषि मंत्री ने भोजन किया और टाल समस्या के अस्थायी निदान के लिए मंथन भी किया। मराँची पहुंचने पर उन्होंने प्रोफेसर कैलाश प्रसाद के आवास पर जाकर उनसे मुलाकात की। वहां से मराँची दक्षिणी पंचायत के मुखिया प्रतिनिधि प्रद्युमन सिंह से मुलाकात की, जहां युवा कांग्रेस नेता राजाराम सिंह,भाजपा नेता टुनटुन सिंह,रंजन कुमार सहित दर्जनों किसान उनके स्वागत में मौजूद थे। सबों ने फूल माला से उन्हें लाद दिया। सबों से बात कर पूर्व मंत्री टाल गए और वहां की समस्याओं को देखा। उन्होंने कहा कि टाल की समस्या को छोड़ा नहीं जा सकता, ये बड़ी आबादी की आजीविका का एकमात्र साधन है। हम किसानों को नहीं छोड़ सकते। उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से पूछा कि आपको जनता ने असीम ताकत दी, लेकिन समस्या का समाधान नहीं हुआ, अब कब इसका समाधान होगा। मुख्यमंत्री की महत्वाकांक्षी गंगा उद्भव योजना को उन्होंने प्लानिंग की कमी और लापरवाही बताया और कहा कि नवादा, राजगीर और बोधगया में जो पानी की समस्या है वो पानी टाल क्षेत्र से लेना चाहिए था। उन्होंने शीघ्र पुनः मोकामा आने की भी बात कही।
तो ये अभी नीचे खेती अभी नहीं हुआ है।
जी नहीं।
नहीं हुआ है, पूरा पूरा एकदम जीरो बटा सन्नाटा है।
जी नहीं सर ये कुल परती है पूरा।
जथिन एक बार कुल परतिये है।
तथी नहीं यार।
हाँ, यहाँ तो यही यहीं तो देख रहे हैं, यहीं तो दादा परती दिखी है।
बस कुल परतिये। जते जैथिन आगू बढ़ल जेथिन कादो मिलल जेतन पानी मिलल जेतन।
तो पोल के उस।
ये है कि पानी निकासी की जो पुरानी व्यवस्था रही है वो ध्वस्त हो चुकी है और यह पानी निकलने की प्रक्रिया अब दो महीना देर से होने से पूरी खेती की पूरा एक सत्र, और चूँकि साल में एक फसली है ही ये इलाका, वह भी अब बर्बाद हो चुका है। और आज खेती जिस समय हम खड़ा है ठंड का मौसम में, अभी तक अगर बुआई नहीं हुई तो ये फसल तो लगने का समय ही खत खत्म हो गया। क्योंकि सबको पता है कि जितना ही ठंड बढ़ेगा अंकुरण खत्म होता जाता है, उसकी क्षमता खत्म हो जाता है और आगे फिर ये पूरा फसल का जो चक्र का जो समय है वो निकल, एक तरह से निकल गया है, एक तरह से कहा जाए तो।
तो इसके लिए क्या सर व्यवस्था हो सकती है?
अब जितनी मेरी समझ है और स्थानीय स्तर पे हमारे सभी किसान भाइयों से जो मेरी बात हुई, यह हजारों साल से परंपरागत रूप से अक्टूबर के महीने तक पानी निकल जाता था, जो अब यह इसकी अवधि विस्तार होके दो महीना ये दिसंबर पंद्रह तक जा रहा है।
सितंबर तक पानी निकल जाता था।
आ, पहले सितंबर तक पानी निकल जाता था, तो ये करीब ढाई महीने अतिरिक्त जो पानी निकासी का समय लग रहा है, इसको वापस जितने भी इसके पुराने जो ड्रेनेज हैं उसको पूरी सफाई कर करके पुनर्स्थापित कर देने से यह पानी दो ढाई महीना पहले अगर निकल जाए तो फिर खेती वापस इस इलाके की हो सकती है आराम से।
जी।
और इतने बड़े क्षेत्र को, रकबा को हम बैरन लैंड के रूप में छोड़ भी नहीं सकते। जिस तरह से हमारी खाद्य सुरक्षा का सवाल है इस देश में, दलहन तिलहन का जो अभाव है राज्य के भीतर, इतने बड़े इलाके को छोड़ा भी नहीं जा सकता। और इसके जो जिनका जीवन इसी पर है, किसानों का एक बड़ी आबादी है जो इस पूरे खेतों पे डिपेंड, उनको भी हम अकेले नहीं छोड़ सकते इस राज्य के रूप में। हमको सहयोग करना होगा इन सभी लोगों का, जिससे कि पुनः खेती इस इलाके में परंपरागत रूप से शुरू हो सके।